जय माता दी मित्रों, हमारे YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको धन प्राप्ति के तीन महा उपाय बताने वाला हूँ। अगर आप इन तीनों उपायों को करते हो या इन तीनों में से किसी भी एक उपाय को आप करते हो तो आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी और आपके जीवन में जो भी कर्ज है, जो भी बाधा है, धन से जुड़ी हुई अगर कोई आर्थिक समस्या है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। अगर आपके ऊपर कर्ज है तो कर्ज भी ख़त्म हो जाएगा और आपको धन की प्राप्ति होगी। यानी कि जिस भी क्षेत्र में आप कार्य करते हैं, अगर आप नौकरी में कार्य करते हैं तो आपको नौकरी में सफलता मिलेगी और अगर आप व्यापार करते हैं तो आपको व्यापार में सफलता मिलेगी। चाहे कोई सी भी बाधा आ रही हो, चाहे कोई तंत्र बाधा आ रही हो, कोई कार्य में कमी हो, किसी भी चीज़ में कमी हो, अगर आप इन तीनों महा उपायों को करते हो तो निश्चित रूप से आपको धन की प्राप्ति होगी, माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला उपाय बताता हूँ आपको। पहला उपाय ये है कि अगर घर की महिलाएँ या फिर आप स्वयं आप स्वयं भी इस कार्य को कर सकते हो और आपकी जो पत्नी है वो भी इस कार्य को कर सक, कर सकती है। लेकिन मैं आपको सुझाव यही दूँगा कि अगर आप स्वयं इस कार्य को करते हो तो आपको ज़्यादा सफलता देखने को मिलेगी, क्योंकि जो पुरुष होता है, पुरुष घर का मुखिया होता है, यानी कि पुरुष का किया हुआ कर्म पूरे परिवार में डिवाइड होता है। जिस प्रकार से पुरुष की पुरुष के द्वारा कमाई गई, अर्जित की गई जो उनकी, उनका धन होता है, उनकी प्रॉपर्टी होती है, उनकी संपत्ति होती है, उसका विभाजन उनके पुत्रों में, उनकी पत्नी में होता है। उसी प्रकार से जो पुरुष होता है वो घर का मुखिया होता है, घर का प्रधान होता है। यानी कि अगर आप स्वयं इस कार्य को करेंगे तो इसका लाभ आपको भी मिलेगा और आपके पूरे परिवार को भी मिलेगा। लेकिन फिर भी अगर आप किसी कारणवश इस उपाय को नहीं कर सकते तो आपकी घर की जो महिला है, आपकी पत्नी है, वो भी ये उपाय कर सकती है और या फिर जो महिलाएँ इस वीडियो को देख रही हैं वो महिलाएँ अपने पति की उन्नति के लिए, अपने पति की तरक्की के लिए भी ये उपाय कर सकती है। तो ये जो उपाय है कोई बहुत नया उपाय नहीं है, आप लोग जानते हो, आप लोगों ने सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा, देखा भी होगा, कोई नई बात मैं आज आपको नहीं बता रहा हूँ। लेकिन मैं जो बात आपको बता रहा हूँ ये वाकई में समझने वाली है और अगर आप इस पे विचार करके इस कार्य को करेंगे तो निश्चित रूप से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। ये उपाय है वैभव लक्ष्मी का व्रत। माता लक्ष्मी के आठ रूप हैं, इसलिए उनको अष्टलक्ष्मी रूपा कहा जाता है। उसमें से गज लक्ष्मी आती हैं, धन लक्ष्मी आती हैं, धान्य लक्ष्मी आती हैं, विद्या लक्ष्मी आती हैं, यश लक्ष्मी आती हैं, विजय लक्ष्मी आती हैं। इसी प्रकार से माता लक्ष्मी के आठ रूप होते हैं। तो उनमें से एक रूप होता है वैभव लक्ष्मी का। अगर आप शुक्रवार के दिन जो वैभव लक्ष्मी का व्रत होता है वो शुक्रवार के दिन किया जाता है, और अगर आप लोग वैभव लक्ष्मी का व्रत करते हैं शुक्रवार को और शुक्र शुक्रवार को वैभव लक्ष्मी की कथा का पाठ करते हैं, माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं शुक्रवार के दिन व्रत रख करके और माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाते हैं या फिर जो भी आपके पास उपस्थित हो, जो भी भोग प्रसाद आप अर्पित कर सकें माता को तो माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनेगी और धन आगमन के जो आपके बंधे हुए रास्ते हैं वो भी खुल जाएँगे, आपको खुशियाँ मिलेंगी, आपको धन की प्राप्ति होगी। तो पहला उपाय तो ये है। इस उपाय, इस शुक्रवार को जो आप व्रत रखोगे इसमें आपको नमक नहीं खाना होगा बिल्कुल भी, ठीक है। अगर आप कुछ खाएंगे भी तो आप मीठा भोजन कर सकते हैं, लेकिन आप नमक से बनी हुई कोई भी वस्तु नहीं खाएंगे वैभव लक्ष्मी के व्रत में। इसमें क्योंकि कई बार कुछ लोग व्रत वगैरह रखते हैं तो वो लोग आलू वगैरह खा लेते हैं, जो नमकीन आलू होते हैं जैसे कि नवरात्रों में लोग खाते हैं, लेकिन इसमें आपको बिल्कुल भी नहीं खाना ऐसा कुछ भी। आप फल खा सकते हो और उसके अलावा जो आप लोग शाम को एक समय पर भोजन भी आप ले सकते हो, माता का पूजन करने के बाद में आप भोजन ले सकते हो, जैसे कि मंगलवार के हनुमान जी के व्रत में किया जाता है। लेकिन अगर आप पूरे दिन व्रत रख सको तो अति उत्तम है, ठीक है। दूसरा उपाय है श्रीम बीज मंत्र का जप। माता लक्ष्मी का जो बीज मंत्र होता है श्रीम, यानी कि अगर आप इस बीज मंत्र का जप करते हैं तो आपको धन की प्राप्ति होती है, आपको वैभव, ऐश्वर्य, सुख समृद्धि, यानी कि माता लक्ष्मी आपको हर वो वस्तु प्रदान करती हैं जो जीवन जीने के लिए आवश्यक है, जीवन जीने के लिए ज़रूरी है। वैसे तो माता लक्ष्मी भी माँ भगवती आदि शक्ति जगत जननी दुर्गा का ही रूप है, लेकिन फिर भी कुछ विशेष चीज़ों को प्राप्त करने के लिए कुछ विशेष देवी देवताओं की आराधना करनी पड़ती है, साधना करनी पड़ती है। तो श्रीम बीज मंत्र का जाप आपके लिए करना बहुत ही ज़्यादा श्रेष्ठ होगा। आप नियमित रूप से प्रतिदिन श्रीम बीज मंत्र का 108 बार अगर आप जप करते हैं या मानसिक रूप से आप श्रीम बीज मंत्र का जप हमेशा करते रहते हैं, मानसिक रूप से आप कहीं भी बैठे हो, आप चल रहे हो, फिर रहे हो, आप बाइक चला रहे हो, गाड़ी चला रहे हो या कोई भी कार्य आप कर रहे हो, लेकिन अगर आप मानसिक रूप से श्रीम बीज मंत्र का जप करते रहते हैं तो निश्चित रूप से आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी और आपको धन इत्यादि की प्राप्ति भी होगी। तीसरा उपाय है अमावस्या का। देखिए, अमावस्या की जो तिथि होती है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण तिथि होती है। अमावस्या अमावस्या को ही दीपावली आती है और अमावस्या को ही होली आती है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अमावस्या के दिन जो माता लक्ष्मी है वो धरती पर विचरण करती हैं, ठीक है, अपनी सहचरियों के साथ में। और अगर अमावस्या के दिन आप माता लक्ष्मी के लिए कोई भी कार्य करते हैं, अगर आप अमावस्या को माता लक्ष्मी को भोग प्रसाद देते हैं या माता लक्ष्मी का आवाहन करते हैं, उनके नाम से हवन इत्यादि करते हैं, या उनके नाम से आप कन्याओं को भोजन खिलाते हैं, या उनके नाम से कुछ दान दक्षिणा आप करते हैं माता लक्ष्मी के नाम से, तो माता लक्ष्मी अति प्रसन्न हो जाती हैं और वो आपको धन संपदा प्रदान कर देती हैं। ठीक है, आपको कैसे भी मिल सकता है धन, किसी भी माध्यम से मिल सकता है। आपको सड़क पे चलते हुए भी धन की प्राप्ति हो सकती है, आपको गड़े हुए धन की प्राप्ति हो सकती है, आपको आपकी नौकरी में अचानक से लाभ मिल सकता है, आपको आपके व्यापार में अचानक से कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है, कोई बहुत बड़ा लाभ मिल सकता है आपको। तो ईश्वरीय शक्ति है, कैसे भी कृपा कर देती है। ठीक है, तो अगर आप अमावस्या के दिन माता लक्ष्मी को पांच प्रकार की मिठाई, पांच प्रकार की मिठाई, एक मीठा पान, एक लौंग का जोड़ा, एक इलायची का जोड़ा, अगर आप ये माता लक्ष्मी को भोग प्रसाद के रूप में अर्पित करते हैं तो इससे भी आपका भाग्योदय होगा। हर अमावस्या को आपको ये करना है, महीने में एक ही बार अमावस्या आती है, एक बार करने में कोई आपत्ति वाली बात नहीं है। आप इसको माता लक्ष्मी को भोग अर्पित करिए, माता लक्ष्मी से प्रार्थना करिए, उनकी लक्ष्मी चालीसा का पाठ करिए, श्री सूक्तम का पाठ आप कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा अच्छा पाठ माना जाता है लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए। तो नियमित रूप से अगर आप श्री सूक्तम का पाठ करते हो तो भी आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। नियमित रूप से अगर आप कनक धारा स्तोत्र का पाठ करते हो तो भी आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। नियमित रूप से माता लक्ष्मी के 108 नामों का जप करते हो तो भी आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। नियमित रूप से लक्ष्मी चालीसा का पाठ करते हो तो भी माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। श्रीम बीज मंत्र का जप करते हो तो भी माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। ह्रीम बीज मंत्र का जप करते हो तो भी माता लक्ष्मी की, माता भुवनेश्वरी की जो चौदह भुवनों की स्वामिनी है, तो भी आपको माता लक्ष्मी की, माता भुवनेश्वरी की कृपा प्राप्त होगी। मतलब कि जीवन जीने के लिए हर वो वस्तु आपके पास उपलब्ध हो जाएगी जो जीवन जीने के लिए उपयोगी है, जीवन जीने के लिए ज़रूरी है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हो महामाया की।